और भारत सरकार ने खेलो इंडिया एक अभियान पिछले 5-6 वर्षों से चला रही है। उसका मकसद यही है कि ग्रामीण खेलों को प्रोत्साहित करना, ग्रामीण खिलाड़ियों को प्रोत्साहित करना। उसी संदर्भ में माननीय प्रधानमंत्री जी की प्रेरणा से मैंने भी बस्ती में सांसद खेल महाकुंभ का आयोजन किया है। उसका भी मकसद यह है कि बस्ती के हमारे ग्रामीण पृष्ठभूमि के जो खिलाड़ी हैं उनको एक प्लेटफार्म उपलब्ध कराया जाए, एक अवसर दिया जाए और साथ ही साथ तमाम ऐसे खेल हैं जो खेल लुप्त होते जा रहे हैं या उसमें कम रुचि लोग रख रहे हैं, उन खेलों को पुनर्जीवित करना। इस दृष्टि से मेरा प्रयास है कि बस्ती के कम से कम 10,000 खिलाड़ी विभिन्न खेलों में इस कार्यक्रम में शामिल हों।
क्या ये बाध्यता है कि बस्ती के ही खिलाड़ी केवल शामिल हो सकते?
नहीं, बाध्यता नहीं है, लेकिन कुल मिलाकर के फोकस बस्ती पर है और कहीं के भी खिलाड़ी आएंगे तो उनको हम लोग शामिल करेंगे।
दूसरा सवाल प्रियंका गांधी को लेकर, आज कांग्रेस की तरफ से प्रियंका गांधी ने प्रेस वार्ता की और कहा कि 40% वो महिलाओं को टिकट में आरक्षण देंगे, तो महिलाओं को बचाने की बात कर रहे हैं वो यूपी में।
देखिए, प्रियंका गांधी जी क्या कह रही हैं क्या नहीं कह रही ये वो जाने। वो कांग्रेस पार्टी बरसों तक सरकार में केंद्र में भी रही है, प्रदेश में भी रही है, तो उन्होंने अगर किया होता तो ये उनको कहने के नौबत ही नहीं आती। भारतीय जनता पार्टी सर्व समाज के लिए महिला पुरुष को बराबर अवसर मिलना चाहिए, बराबर अधिकार मिलना चाहिए, सभी जातियों सभी धर्मों को बराबर अधिकार मिलना चाहिए। ये लगातार भारतीय जनता पार्टी प्रयास कर रही है और अभी आप केंद्र की हमारी सरकार में पर्याप्त महिलाओं को प्रतिनिधित्व मिला है, सभी जातियों सभी धर्म के लोगों को मिला है। तो माननीय प्रधानमंत्री जी बार बार इस बात को कहते हैं, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबका प्रयास। उस दिशा में भारतीय जनता पार्टी काम करती है और हमारी सरकार काम करती है। तो अगर वो कह रही हैं और उनके बातों पर उत्तर प्रदेश की जनता कितना भरोसा करेगी तो समय बताएगा, क्योंकि वो सरकार में रह चुकी हैं और सरकार में रहते हुए कांग्रेस पार्टी ने क्या किया है ये तो पूरी उत्तर प्रदेश की जनता जानती है।
तो ये राजनीतिक एजेंडा माना जाए।
नहीं, बात अब चुनाव के समय इस प्रकार की बात वो कर रही हैं तो उसको राजनीतिक एजेंडा ही मानेंगे, उसमें कोई नई बात नहीं है।
प्रियंका जी पिछली बार फेल हो गई थी चुनाव को लेकर, फिर भी इस बार ट्राई कर रही कांग्रेस, तो क्या?
देखिए, कांग्रेस के लिए, राहुल गांधी जी के लिए और प्रियंका गांधी जी के लिए चुनाव जब आता है तो एक चुनावी टूर पे लोग निकलते हैं। आज उत्तर प्रदेश में चुनाव है, वो चुनावी टूर पर वो लोग निकले हुए हैं। और एक बात मैं और कहना चाहूँगा, जहां कांग्रेस पार्टी, बहुजन समाज पार्टी और समाजवादी पार्टी अपने आप को हिंदू कहने में और मंदिरों में जाने में जिनको शर्म आती थी, आज मोदी सरकार ने और भारतीय जनता पार्टी ने पूरे देश में इस प्रकार का वातावरण बना दिया है कि उनको भी मजबूरन ये कहना पड़ रहा है कि हम हिंदू हैं और हम भी व्रत रखते हैं। तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि मोदी सरकार की है।
बीजेपी एक बड़े नेता।